जय हिंद, future of india और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं IEX यानी कि Indian energy exchange limited company के बारे में। यह एक डिजिटली इलेक्ट्रिसिटी trading प्लेटफॉर्म है जिसकी सहायता से अलग अलग कंपनियां बिजली की खरीद फरोख्त करती हैं और कमीशन के रूप में इस कंपनी की कमाई होती है। बेसिकली 2017 में यह कंपनी Share Market में लिस्ट हुई थी। जब शेयर बाजार में यह लिस्ट हुआ था तो तकरीबन पचास रुपये के भाव पर यह कंपनी लिस्ट हुई थी, लेकिन देखते ही देखते दो तीन सालों में इसका प्राइस पचास रुपये से बढ़कर तकरीबन अढ़ाई सौ रुपये के पार चला गया था। यानी कि आप कह सकते हैं दो तीन सालों के अंदर इस स्टॉक ने तकरीबन एक सौ अस्सी परसेंट से अधिक का रिटर्न दिया था। लेकिन पिछले एक सालों से स्टॉक में लगातार गिरावट हो रहा है। पिछले एक साल में स्टॉक तकरीबन चौवालीस परसेंट के आसपास टूट चुका है। वहीं पिछले छः माह की बात करें तो पिछले छः माह में भी स्टॉक तकरीबन पच्चीस परसेंट टूट चुका है। लेकिन आज के दिन इस स्टॉक में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। आज तकरीबन पाँच परसेंट का अपर सर्किट इस स्टॉक में लगा है। तो बेसिकली इतने दिनों से जो गिरावट चल रही थी उसके पीछे वजह क्या थी, उस वजह के बारे में हम लोग बात करेंगे। और आज ऐसी कौन सी खबर आ गई है, ऐसा कौन सा न्यूज़ निकल कर सामने आ गया है जिसकी वजह से स्टॉक में पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा है, इसके बारे में भी जानेंगे। पहले अच्छी खबर जान लेते हैं जिसकी वजह से स्टॉक में आज अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। देखिए, अच्छी खबर यह है कि IEX अपने शेयर होल्डर्स को, अपने निवेशकों को यह साल खत्म होने से पहले एक बड़ा तोहफा देने जा रहा है। तोहफा किस रूप में मिलेगा? तोहफा मिलेगा बाई बैक के रूप में। देखिए, बाई बैक क्या होता है, इससे कंपनी को और कंपनी के निवेशकों को किस तरह फायदा होता है, इस फा-, इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन उसके पहले यह जान लेते हैं कि इतने दिनों से जो इस स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रही थी, बेसिकली उस गिरावट के पीछे की वजह क्या थी। इसके पीछे की मेन वजह रही है पुअर सेल्स ग्रोथ, यानी कि पिछले एक साल से कंपनी के सेल्स में लगातार गिरावट हो रहा है, जिसकी वजह से कंपनी की कमाई और प्रॉफिट दोनों कम हो रही है। उदाहरण के लिए पिछले साल के सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट में, यानी कि पिछले साल के क्वार्टर टू के रिजल्ट में कंपनी का जो कुल कमाई हुआ था वो तकरीबन एक सौ दस करोड़ रुपए के आसपास हुआ था। लेकिन इस साल के सितंबर क्वार्टर रिजल्ट में कमाई कम होकर सिर्फ नब्बे करोड़ रह गई है। जबकि इसी साल के क्वार्टर वन की बात करें तो एक कंपनी की कुल कमाई अंठानवे करोड़ रुपए के आसपास हुई थी। यानी कि आप देख सकते हैं कि रेवेन्यू में लगातार गिरावट हो रहा है और जब रेवेन्यू में लगातार गिरावट हो रहा है तो प्रॉफिट में भी कमी आना स्वाभाविक है। जहां पिछले साल के क्वार्टर टू के रिजल्ट में इस कंपनी को तकरीबन अठहत्तर करोड़ रुपए के आसपास शानदार प्रॉफिट हुआ था, वो प्रॉफिट इस बार कम होकर इस साल के क्वार्टर टू में सिर्फ सत्तर करोड़ रुपए के आसपास हुआ है। तो ओवरऑल पुअर सेल्स ग्रोथ की वजह से कंपनी की कमाई और रेवेन्यू में, प्रॉफिट में गिरावट हुआ है, कमी आई है, जिसकी वजह से इतने दिनों से इस कंपनी का स्टॉक लगातार नीचे की तरफ लुढ़क रहा था। लेकिन अब चूंकि साल के खत्म होने से पहले कंपनी अपने निवेशकों को तोहफा देने जा रही है, इस खबर से इस स्टॉक में आज पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा है। तो चलिए अब जान लेते हैं बाई बैक क्या होता है और इससे कंपनी तथा कंपनी के निवेशकों को किस तरह से फायदा होता है या कोई नुकसान भी होता है क्या। देखिए, बाई बैक का मतलब होता है जब कंपनी अपने शेयर्स को बाजार से बाई करती है या शेयर होल्डर से खरीदती है तो उसको बाई बैक कहते हैं। इसके दो तीन बड़े फायदे हैं। एक तो इस कंपनी, इससे कंपनी के जो प्रमोटर्स होते हैं उनकी कंपनी में हिस्सेदारी बढ़ जाती है। दूसरा, जब भी कंपनी अपने शेयर्स को बाई बैक करती है तो सामान्यतः बाजार भाव से अधिक मूल्य पर अपने शेयर्स को बाई करती है। इससे कंपनी के शेयर्स में स्ट्रेंथ आता है, स्ट्रेंथ आता है तो शेयर प्राइस में तेजी देखने को मिलती है। तो इससे कंपनी के, कंपनी के निवेशकों को भी फायदा होता है।
अब ये जो बाई बैक किया जाता है ये बेसिकली दो तरीके से किया जाता है। एक टेंडर रेट होता है, दूसरा ओपन प्राइस, ओपन रेट होता है। टेंडर रेट का मतलब होता है जब कंपनी अपने ही शेयर होल्डर से अपने शेयर्स को बाई करे तो उसको टेंडर रेट कहते हैं। दूसरा ओपन रेट जो होता है इसका मतलब होता है कंपनी शेयर होल्डर से शेयर्स को ना बाई कर कर खुले बाजार से शेयर्स को बाई कर ले, जैसे हम और आप करते हैं, तो इसको ओपन रेट कहते हैं। देखिए दोनों तरीकों में कंपनी के निवेशकों को फ़ायदा है। मान लीजिए यदि कोई व्यक्ति आई ई एक्स के 1000 शेयर खरीद के बैठा हुआ है, उसको लॉस हो रहा है और वो बेचना चाहता है, तथा कंपनी यदि शेयर होल्डर से यानी कि टेंडर रेट पर ही बाई बैक करती है, इस केस में जो शेयर होल्डर्स हैं उनको फ़ायदा हो जाएगा क्योंकि उन्हें लॉस हो रहा था और कंपनी जब भी शेयर्स को बाई बैक करती है तो मार्केट भाव से अधिक प्राइस पर बाई बैक करती है। ऐसे में जो व्यक्ति शेयर्स बेचना चाह रहा था उसको फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए कंपनी यहीं पर यदि ओपन रेट्स यानी कि बाजार से, खुले बाजार से अपने शेयर्स को बाई बैक करती है, इस केस में भी शेयर होल्डर्स को फ़ायदा होगा। कैसे, मैं बताता हूँ। जब कंपनी खुले बाजार से अपने शेयर्स को बाई बैक करेगी तो उस समय भी मार्केट प्राइस से अधिक भाव पर शेयर्स को बाई करेगी और इसके शेयर्स में स्ट्रेंथ आएगा, जिससे शेयर्स में तेज़ी आएगी। और जब शेयर्स में तेज़ी आएगी तब कोई व्यक्ति शेयर्स बेचना चाहता है, लॉस हो रहा है, उस समय प्रॉफिट में आ जाएगा संभवतः, तब भी बेच सकता है। यानी कि दोनों केस में कंपनी को और कंपनी के शेयर होल्डर्स को फायदा होता है। हालांकि यदि कोई बेचना चाहता है इस केस में यदि कंपनी टेंडर रेट से यानी कि डायरेक्ट शेयर होल्डर से शेयर बाई बैक करती है तो इस केस में शेयर होल्डर्स को ज़्यादा फायदा होता है। उम्मीद करता हूँ आप बाई बैक क्या होता है, बाई बैक से कंपनी को और उसके शेयर होल्डर को क्या फ़ायदा होता है, ये बात समझ पा रहे होंगे। अब लास्ट में आपको यह खबर जान लीजिए कि 25 नवंबर 2022 के दिन कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं उनकी मीटिंग होने जा रही है। इस मीटिंग में इस बाई बैक को अप्रूवल मिलेगा और जब अप्रूवल मिल जाएगा उसमें यह डिसाइड होगा कि कंपनी अपने शेयर्स को किस तरीके से बाई बैक करेगी, यानी कि टेंडर रेट पर बाई बैक करेगी या ओपन रेट पर बाई बैक करेगी। तो जो भी अपडेट होगा मैं अपने इस चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के बारे में, इस कंपनी के बारे में जो वीडियो में मैंने चीज़ें बताई, जो अपडेट आपको बताया, आपको पसंद आया होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप comment में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। यदि आप पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हो तो मुझे Instagram पर फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए यदि आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One के साथ अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।